धमपद गाथा कथा नंबर 1661 बाल वग्गो इम्मेच्वर सेक्षन ऐसा आपने बहुत सारे फेस्टूप पे इंस्टाग्राम पे यूटूप पे या लोगों से कहते हुए आजकल बहुत ज़्यादा क्योंकि बुद्ध के कोटेशन आजकल बहुत ज़्यादा घूम रहे है उसमें एक कोटेशन आता है कि अगर आपके साथ में समझदा लोग नहीं है या समझदा लोग आपकी बात नहीं मानने हैं या नहीं चल रहे हैं आप अकेले ही चलें ज़्यादा अच्छा है या चाहें भले ही बिप्रिति साम जाना पड़े अकेले ही जाएं तो भेतर है ये दरसल गाथा नंबर 61 में जो गाथा कही गई है ये गाथा ये कोटिशन वहीं से लिया गया है ये घटना राजगीर की है राजगिरह की है जो इस्थिवर होते हैं इस्थिवर उनको बोलते हैं जो अपने धम में इस्थि रहते हैं प्रग्या में इस्थि रहते हैं साध्रा में इस्थि रहते हैं इस्थित रहते हैं तो महा थेर जो इस्थिवर हैं या जो थेर हैं या भिक्कू हैं वो अपने साध्रा में अपनी विपस्णा में रहते हैं, उनके दो सिस्सें जो सीख रहे हैं एक सिस्से उनकी हर बात को मानता है और धम में बड़ा तेजी से आगे बढ़ रहा है, धम को सीख रहा है मगर दूसरा जो सिस्से है उसका ध्यान नहीं लगता उसके दिमाग के अंदर हम ऐसा निगेटिव चीजें चलती रहती है वो जूट बोलता रहता है धम के आच्वन के विरुद काम करता रहता है कभी वो गाउं में चारिका करने जाता है तो कहता है कि आज महाकर्षब थेर की तवित खड़ाब है ये वाला खाना चाहिए ये वाला खाना दे देजी और खुदी आस्तिम उसको खा लेता है कभी कहता है कि महा थेर को आज बहुत ठंड लग रही है या गर्म लग रही है तो ये कपला चाहिए वो चाहिए लोग दे देते है कभी कहता है कि कि आज महा थेर ने ये सामान मांगा है वो सामान ले आते हैं आके वो जब आता है सिविर में जहां इस्थिवर रहते हैं तो वहां जोड़ बोलता है कोई काम करता नहीं काम को फैलाता है बहुत उसको समझाया बहुत डाटा वो नहीं मानता है तो उसको छोड़के महा कस्यप थेर चारी कामे अपने एक सिसे जो अच्छा सिसे था उसको लेकर चले गई जो खराब थेर था उसने वहाँ गुस्से में सब चीजे फैंक दी और उनकी पूरी जोपड़ी में कुटी में आग लगा दी सारा सावान विखेड दिया इस बात की चर्चा जब सावित्थी के अंदर जब धम संसद में धम सवा में बुद्ध के समक्षाई तो बुद्ध ने ये गाथा उस समय कही जो गाथा नंबर 62 है 61 है इस प्रिकार है चरंचे का मतब है चर चे चर माने होता है चलना चलते हुए और चे माने होता है यदी यानि यदी चलते हुए ने अधी गच्छे का मतलब है ने अधी गच्छती यानि ने प्राप्त करता हो अधी गच्छती माने होता है प्राप्त करना और ने माने ने प्राप्त कर पाए अधी गच्छे का मतलब है अगर ने प्राप्त कर पाए यदि चलते हुए ने प्राप्त कर पाए क्या सेयंग सेदिस मतनो सेयंग माने स्रेष्ट है स्रेष्ट यानि अच्छे सेदिस मतनो माने सेदिस का मतलब है जो समान हो यानि कि समान द्रस्य वाले सद्रस्य मतनो माने मत वाला विचार वाला यानि कि सेद्रस से मत तनो सेद्रस से समान मत वाला कोई व्यक्ति यानि आपको अगर चलते हुए कोई नहीं मिल पाए स्रेश्ट आपके जैसा सेद्रस से चलने वाला मत वाला एक चरियंग दढ़हन करिया कैरा एक चरियंग यानि कि एक ही चले अकेला चले दड़हिंग माने दड़ता से और कईरा माने करे यानि चले तो फिर अकेला ही दड़ता से चले नत्ती बाले सहायता जो आपने सुना होगा सहाय माने होता है मित्र और सहायता माने होती है फ्रेंडशित बाले माने होता है मूर्ख एक तरह से कह सकते हैं मूर्ख या इम्मेचौर और नत्थी माने नहीं यानि कि जो इम्मेचौर है जो मूर्ख है उसका साथ उसका सहचर ना बने नत्थी बाले सहायता यानि कि उसकी सहायता ना ले उसका सहचर ना बने इसका मतलब ये है कि जो इसका गहरा मतलब है एक तो इसका आम मतलब हो गया कि अगर आपके विचार जैसा आपकी रहेका अगर आपकी सोच वाला कोई व्यक्ति आपको नहीं मिलता है तो आप फिर अकेले चलें किसी मुर्ग से सायता से अच्छा अकेला चलना बढ़िया है एक तो इसका मतलब यह है मगर ये पूरा मतलब नहीं है ये मतलब लोगों ने इसका बना लिया है इसका मतलब गहरा है वो कहते हैं कि अगर आप धम में चल रहे हैं प्योरिटी की तरफ बढ़ रहे हैं धम सीख रहे हैं और आपको कोई धम में साथ आपका धमिक नहीं मिलता है जो इतना धम जानता हो जितना आप जानते हैं या आप से ज़्यादा धम जानता हो जो सील समाधी प्रग्या में आप से ज़्यादा प्रविन हो ज़्यादा सीखा हुआ हो तो फिर ऐसे व्यक्ति के साथ ना रहें ना चलें जो आपसे कम जानता है तो कि अगर आपसे कम जानता है तो फिर आप उसके साथ में धम नहीं सीख पाएंगे क्योंकि जतना वो जानता है उससे ज़्यादा तो आप जानते हैं अकिले धम्म में प्रिविण हो और धम्म को जादा अच्छी तरह से गहराई से विपस्टना साधना करें ये एक इसका ठोस मतलब होता है जो दूसरा इसका वेवारिक मतलब है वो ये है कि अगर आपकी विचार जैसा तो कि विचार में दो तरह की विचार आते हैं इसमें ऐसा भी आ सकता है कोई ऐसम्मा हो यानि के ऐसम्मेक विचार वाला हो जैसे कोई चोड़ डांकू है और चोड़ डांकू को अगर उसके जैसा कोई सदर से चोड़ डांकू ना मिले तो वो अकिला चले मगर ये चोड़ डांकू के लिए नहीं है ये सम्यक लोगों के लिए है क्योंकि भगवान बुद्ध ने सभी जगे सम्यक का अस्तमाल किया है और दुनिया में सारी बातें पॉजिटिव बताई है ये भी पॉजिटिव ही है गाथा में कि आपको अच्छे लोगों के साथ में चलना चाहिए और अगर अच्छे लोग नहीं मिलते आपको जैसे नहीं मिलते तो आपको दर्टा से अच्छाई पे अकेले ही चलना चाहिए अच्छा ही प्या के लिए चलने से आपके अंदर बुरा ही तो कम से कम नहीं आएगी अच्छा ही आपकी बड़े या ना बड़े अगलग बात है धन्यवाद का किसी पार्ट को इस्तमाल करना चाहिए तो आपको liberty है आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने facebook पे अपने page पे अपने tutor पे या अपने handle पर या link को कहीं भी शेयर कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप youtube पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्ही की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा से वितना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संगं सरेनं गच्छामी संगं सरनं गच्छामी दूतियं पी बुद्धं सरनं गच्छामी दूतियं पी बुद्धं सरनं गच्छामी दूतियं पी धम्ममर सरनं गच्छामी दूतियं पी बुद्धं सरनं गच्छामी दूतियं पी संगं सरनं गच्छामी बुखियं पी सन्यम सर्णं कच्छामी तरतियं पी बुद्धं सर्णं कच्छामी बुखियं पी सन्यम सर्णं कच्छामी तरतियं पी सन्यम सर्णं कच्छामी कामे समिच चरविर्मनी सिखापदं स्माधियामी